तो आज के इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि ये जो 11 kv की सप्लाई होती है इसमें कितना वोल्टेज है और कितना करंट है, इसको किस मेजरिंग डिवाइस से हम लोग नापते हैं। क्योंकि हमारे घर तक जो छोटे आमीटर और वोल्ट मीटर आता है, वोल्ट 500 वोल्ट से ज़्यादा नहीं माप सकता है और जो आमीटर होता है वो 250 एम्पियर से ज़्यादा नहीं माप सकता है। तो यहाँ जो substation होती है वो तो 100 एम्पियर से पार होती है, जो वोल्टेज होती है वो 11000 होती है। तो इस जो वोल्टेज है, जो substation की जो वोल्टेज होती है ग्यारह ग्यारह हज़ार वोल्ट और एम्पियर जो होती है किस डिवाइस से नापा जाता है, उसी की डिटेल आज इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो हमारे जो घर तक जो एम्पेयर मीटर होता है वो उसका जो कनेक्शन होता है वो लाइन के सीरीज़ में होता है। ये जो आपको इक्विपमेंट नजर आ रहा है इसका नाम है Current Transformer यानी कि ct। इसका काम होता है करंट को मापने के लिए, क्योंकि जो अढ़ाई सौ एम्पियर से ज़्यादा होती है तो बहुत डेंजर करंट होती है, उसको मापने के लिए कॉन्टैक्टलेस एम्पेयर मीटर का उपयोग kiya jata है। और ये है कॉन्टैक्टलेस, ये इसका नाम है ct यानी कि Current Transformer. इसका भी जो बनावट होता है, कंस्ट्रक्शन होता है, वो एक ट्रांसफार्मर की तरह होता है और इसका काम होता है करंट को मापना, क्योंकि हमारे घर तक जो जनरल आमीटर होते हैं उसका कनेक्शन सीरीज में होता है और ये भी एक मीटर है, इसका भी जो कनेक्शन है वो सीरीज में, देख सकते हैं यहाँ पे लाइन इनपुट गया है, इसका आउटपुट ct से गया है। तीनों फेस को मापने के लिए तीन को यहाँ पे ct लगा हुआ है, तीन फेस के लिए अलग अलग ct यहाँ पे लगाया हुआ है और तीनों सीरीज में है। और वोल्टेज को मापने के लिए यहाँ पे एक अलग से pt लगाया जाता है, यानी कि Potential Transformer, यानी कि जो लाइन की जो ये पोटेंशियल होती है, पोटेंशियल वोल्टेज का ही दूसरा नाम है। तो पोटेंशियल नापने के लिए यहाँ पे लगा होता है pt यानी कि Potential Transformer. ये होती है 11 kv में वोल्टेज को मापने के लिए। ये देख सकते हैं कनेक्शन यहाँ पे एक फेज में यहाँ पे इसके अंदर गया है और इसका जो दूसरा पॉइंट है ये सीधे ज़मीन से कनेक्ट है। ये Potential Transformer, इसका भी एक जो अंदर का जो कंस्ट्रक्शन होता है वो एक ट्रांसफार्मर की तरह होता है और ये भी कॉन्टैक्टलेस है। तो यहाँ पे तीनों फेज को मापने के लिए तीन को अलग अलग यहाँ पे pt लगा हुआ है, यानी कि Potential Transformer. दोस्तों इलेक्ट्रिकल से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।